हेलो एवरीवन, सुप्रभातम। मैं Pravesh Sharma, welcome back to my channel. आज का हमारा टॉपिक है सूक्ष्म शिक्षण यानी कि माइक्रो टीचिंग। तो आइए इसी टॉपिक पर आगे चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे इंट्रोडक्शन। सूक्ष्म शिक्षण अध्यापन प्रशिक्षण के क्षेत्र में एक नवीन आशा और उत्साह का प्रतीक बनकर शिक्षकों को, छात्र अध्यापकों को और शिक्षक प्रशिक्षकों को आज चुनौती भरे स्वर में पुकार रहा है। माइक्रो टीचिंग प्रशिक्षण महाविद्यालयों यानी कि ट्रेनिंग कॉलेजेस में के लिए एक वरदान बनकर आया है, जिसके फलस्वरूप आज प्रशिक्षण हेतु आए छात्राध्यापकों यानी कि पपिल टीचर्स में कक्षा अध्यापन के कौशल यानी कि जो स्किल्स होती हैं के विकास की बात प्रारंभ हो गई है। सूक्ष्म शिक्षण एक प्रकार की प्रयोगशाला विधि है जिसमें छात्र अध्यापक यानी कि पपिल टीचर शिक्षण कौशलों का यानी कि टीचिंग स्किल्स का अभ्यास बिना किसी को हानि पहुंचाए करते हैं। यह विधि प्रयोगशाला की सभी शर्तों की पूर्ति करने में सक्षम है। अब हम इसी के साथ देखेंगे सूक्ष्म शिक्षण का इतिहास। History of micro teaching. Micro teaching प्रशिक्षण के क्षेत्र में एक नवीन नियंत्रित अभ्यास की प्रक्रिया है। इसका विकास स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में किया गया। सन 1961 में एचिसन, बुश तथा एलन ने सर्वप्रथम नियंत्रित रूप में संकुचित अध्ययन अभ्यास क्रम प्रारंभ किए, जिनके अंतर्गत प्रत्येक छात्राध्यापक पाँच से दस छात्रों को एक छोटा सा पाठ पढ़ाता था और अन्य छात्राध्यापक विभिन्न प्रकार की भूमिका निर्वाह यानी कि रोल प्ले करते थे। बाद में इन लोगों ने वीडियो टेप रिकॉर्डर का प्रयोग भी छात्राध्यापकों के शिक्षण व्यवहार में वांछित परिवर्तन लाने के लिए करना शुरू कर दिया। हैरी गैरिसन ने शिक्षक सामर्थ्य के क्षेत्र में कार्य करते हुए स्टैनफोर्ड शिक्षक सामर्थ्य आहरण दीपिका निर्माण किया, यानी कि इसका निर्माण किया। सन उन्नीस सौ सड़सठ यानी कि 1967 में क्लेनवेस ने सूक्ष्म शिक्षण के क्षेत्र में कई प्रयोग किए। इस प्रकार एलन 1964 यानी कि 1964, एचिसन 1964, ओर्म उन्नीस सौ छियासठ, टकमैन और एलन उन्नीस सौ उनहत्तर, रेसनिक वर्किस उन्नीस सौ सत्तर, मैकलीज तथा अनवन उन्नीस सौ इकहत्तर आदि अनेक शोधार्थियों ने इस क्षेत्र में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। अब मैं इसकी जो समय होता है उसको ध्यान रखने हेतु आपको स्क्रीन पर इसका जो मैटर है वो दिखाती हूँ। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इन शोध पत्रों और विवरणों ने सारे विश्व को आकर्षित करना प्रारंभ किया। भारतवर्ष में सर्वप्रथम डी डी तिवारी उन्नीस सौ सड़सठ यानी कि 1967 ने माइक्रो टीचिंग यानी कि सूक्ष्म शिक्षण शब्द का प्रयोग शिक्षण प्रशिक्षण के क्षेत्र में किया। यद्यपि उनका सूक्ष्म शिक्षण का अर्थ आज के सूक्ष्म शिक्षण से पृथक था। इसके लिए या कहें इसके बाद शाह 1970 यानी कि 1970 और मरकर तथा पनगोत्रा 1973 दोशाज ने सन 1974 में इस क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य किए थे। भारतवर्ष में सन 1974 में सूक्ष्म शिक्षण के क्षेत्र में सर्वप्रथम प्रकाशन पासी तथा शाह ने किया था। इसमें प्रथम बार सूक्ष्म शिक्षण के विषय में वैज्ञानिक जानकारी प्रदान की गई। इसके पश्चात भट्टाचार्य उन्नीस सौ चौहत्तर, पासी ललिता व जोशी उन्नीस सौ छिहत्तर, सिंह व ग्रेवाल उन्नीस सौ सतहत्तर, गुप्ता 1978 आदि ने इस क्षेत्र में कार्य किया। सन 1978 में इंदौर विश्वविद्यालय में सर्वप्रथम सूक्ष्म शिक्षण पर राष्ट्रीय परियोजना का जो है निर्माण किया गया। इसके अंतर्गत विभिन्न महाविद्यालयों तथा विश्वविद्यालयों के शिक्षक प्रशिक्षकों ने मिलकर सूक्ष्म शिक्षण पर कार्य किया। यह शोध योजना National Council of Educational Research and Training New Delhi के सहयोग से पूर्ण की गई। भारत में सूक्ष्म शिक्षण पर शोध प्रमुख रूप से दिल्ली, इंदौर, बड़ौदा, सहारनपुर तथा देहरादून में किया जा रहा है। देहरादून में सन उन्नीस सौ उनासी में कुलश्रेष्ठ मिश्रा तथा गोस्वामी ने सूक्ष्म शिक्षण के क्षेत्र में कार्य करते हुए उन्होंने अनेक सुधारों के रूप में परिसूक्ष्म शिक्षण यानी कि मिनी टीचिंग पर प्रथम भारतीय monograph mini teaching a new experiment in teacher education N C E R T E New Delhi के सहयोग से प्रकाशित किया। अब तो भारतवर्ष में सूक्ष्म शिक्षण तथा परिसूक्ष्म शिक्षण यानी कि मिनी टीचिंग पर काफ़ी कार्य किया जा रहा है। अब हम इसी के साथ देखेंगे सूक्ष्म शिक्षण की परिभाषाएँ यानी कि डेफिनेशंस ऑफ माइक्रो टीचिंग।
सूक्ष्म शिक्षण शिक्षण प्रशिक्षण की एक प्रयोगशाली एवं वैश्लेषिक विधि है। इसके माध्यम से छात्राध्यापकों में शिक्षण कौशल विकसित किए जाते हैं। और इसी के साथ हम देखेंगे एलन महोदय की दी हुई परिभाषा। एलन उन्नीस सौ अड़सठ ने इसकी परिभाषा इस प्रकार से दी है कि सूक्ष्म शिक्षण प्रशिक्षण से संबंधित एक संप्रत्यय है, जिसका प्रयोग सेवारत एवं सेवा पूर्व परिस्थितियों में शिक्षकों के व्यावसायिक विकास के लिए किया जाता है। सूक्ष्म शिक्षण शिक्षकों को शिक्षण के अभ्यास के लिए एक ऐसी योजना प्रस्तुत करता है जो कक्षा की सामान्य जटिलताओं को कम कर देता है और इसमें शिक्षक बहुत बड़ी मात्रा में अपने शिक्षण व्यवहार के लिए प्रतिपुष्टि यानी कि फीडबैक प्राप्त करता है। इसी के साथ हम देखेंगे बी एम शो ने जो परिभाषा दी है, उन्होंने लिखा है, सूक्ष्म शिक्षण कम समय, कम छात्रों तथा कम शिक्षण क्रियाओं वाली प्रक्रिया है। मैकलीज तथा अनविन 1970 यानी कि 1970 के अनुसार सूक्ष्म शिक्षण का साधारणतः प्रयोग संप्रत दूरदर्शन के द्वारा छात्र अध्यापकों को सरलीकृत वातावरण में उसके निष्पादन संबंधी प्रतिपुष्टि तुरंत उपलब्ध कराने की प्रक्रिया के लिए किया जाता है। सूक्ष्म अध्यापन को साधारणतया अभिरूपित अध्ययन का स्वरूप माना जाता है, जिसमें सामान्यतया जटिलताओं का न्यूनीकरण कर प्रतिपुष्टि पाठन अभ्यास की अमूर्त परिकल्पना या फिर वास्तविक कक्षा अध्यापन की प्रक्रिया के आधार पर उपलब्ध की जाती है। डी डब्ल्यू एलन के अनुसार सूक्ष्म शिक्षण सरलीकृत शिक्षण प्रक्रिया है, जो छोटे आकार की कक्षा में कम समय में पूर्ण होती है। Micro teaching is scaled down teaching encounter in class size and class time. Clift एवं उनके सहयोगी या सहयोगियों के शब्दों में सूक्ष्म शिक्षण शिक्षक प्रशिक्षण की वह विधि है जो कि शिक्षण अभ्यास को किसी कौशल विशेष तक सीमित करके तथा कक्षा के आकार एवं शिक्षण विधि को घटाकर शिक्षण को अधिक सरल एवं नियंत्रित करती है। आगे हम देख रहे हैं बुश महोदय की परिभाषा, जो कि उन्होंने बहुत ही क्लियर शब्दों में लिखा है कि सूक्ष्म शिक्षण शिक्षक प्रशिक्षण की वह विधि है या प्रविधि है जिसमें शिक्षक स्पष्ट रूप से परिभाषित शिक्षण कौशलों का प्रयोग करते हुए ध्यानपूर्वक पाठ तैयार करता है। नियोजित पाठों के आधार पर पाँच से दस मिनट तक वास्तविक छात्रों के छोटे समूहों के साथ अंतःक्रिया करता है, जिसके परिणाम स्वरूप वीडियो टेप पर प्रेक्षण प्राप्त करने का अवसर प्राप्त होता है। भारतवर्ष में सूक्ष्म शिक्षण के भारतीय मॉडल में वीडियो टेप के स्थान पर मानवीय प्रेक्षकों की संस्तुति की गई है। एलन तथा रियान ने सूक्ष्म शिक्षण को पाँच मूलभूत सिद्धांतों पर आधारित बताया। वे कौन कौन से मूलभूत सिद्धांत हैं जिनके आधार जिन पर आधारित बताया है, वे इस प्रकार से हैं, जिसमें पहला पॉइंट है सूक्ष्म शिक्षण वास्तविक शिक्षण है। दूसरा पॉइंट है इस शिक्षण में कक्षा शिक्षण की सामान्य जटिलताओं को कम कर दिया जाता है। थर्ड पॉइंट है एक समय में एक ही कार्य विशेष तथा एक ही कौशल पर बल दिया जाता है। फोर्थ पॉइंट है अभ्यास क्रम की प्रक्रिया पर अधिक नियंत्रित या नियंत्रण संभव होता है। फिफ्थ पॉइंट देख रहे हैं हम, तुरंत पृष्ठ पोषण यानी कि फीडबैक दिया जाता है। प्रोफेसर बी के पासी ने लिखा है कि सूक्ष्म शिक्षण एक प्रशिक्षण विधि है जिसमें छात्राध्यापक किसी एक शिक्षण कौशल का प्रयोग करते हुए थोड़ी अवधि के लिए छोटे छात्र समूह को कोई एक संप्रत्य पढ़ाता है। यहाँ कहने का तात्पर्य ये है कि कोई भी एक छोटा सा टॉपिक ले लिया जाता है और एक स्किल, चाहे वह व्याख्यान कौशल हो, प्रश्न कौशल हो या फिर पुनर्बलन कौशल हो, उसका प्रयोग करते हुए उसको जो है अध्यापन उसका कार्य किया जाता है। अध्यापन जब कार्य किया जाता है तब जो निष्कर्ष उसके प्राप्त होते हैं, कहने का तात्पर्य ये है कि किस तरह से सफलता प्राप्त हुई है या नहीं हुई है या इसमें भी कमियां रह गई हैं तो उनको कमियों को दूर किया जाता है। एल सी सिंह ने लिखा है कि सूक्ष्म शिक्षण शिक्षण का सरलीकृत रूप है जिसमें शिक्षक पाँच छात्रों के समूह को पाँच से बीस मिनट तक के समय में पाठ्य वस्तु की एक छोटी सी इकाई का शिक्षण प्रदान करता है। एन के जंगीरा एवं अजीत सिंह ने लिखा है कि सूक्ष्म शिक्षण छात्राध्यापक के लिए एक प्रशिक्षण स्थिति है जिसमें सामान्य कक्षा शिक्षण की जटिलताओं को एक समय में एक ही शिक्षण कौशल का अभ्यास करा के पाठ्य वस्तु को किसी एक संप्रत्यय तक सीमित करके छात्रों की संख्या को पाँच से दस तक सीमित करके तथा पाठ की अवधि पाँच से दस मिनट करके शिक्षण अभ्यास कराया जाता है। श्रीवास्तव सिंह तथा राय ने लिखा है कि सूक्ष्म शिक्षण का एक गुणार्थ भी हो सकता है, क्योंकि सूक्ष्म शिक्षण में कौशलों को छोटी छोटी अर्थात सूक्ष्म इकाइयों में विभाजित करके प्रत्येक में बारीकी से प्रशिक्षण दिया जाता है, अतः सूक्ष्म शब्द का प्रयोग एवं या कहें सूक्ष्म शब्द का प्रयोग इस संदर्भ में उचित ही है। और ग्रिफिथ्स 1973 ने अनेक परिभाषाओं का विश्लेषण करने के बाद कहा।
सूक्ष्म शिक्षण को बहुत ही लचीली और अनुकूलनशील प्रक्रिया होने के कारण इसे किसी विशिष्ट एवं मर्यादित परिभाषा में बांधना उचित नहीं होगा। इन सभी परिभाषाओं के आधार पर कहा जा सकता है कि सूक्ष्म शिक्षण एक विकासशील प्रवृत्ति है, जिसके अंतर्गत पाठ्यवस्तु, पाठ्य अवधि तथा पाठ को छात्राध्यापक को कम किया जाता है, यानी कि इनकी आवश्यकता कम पड़े और ज्ञान अधिक छात्र ग्रहण कर लें और छात्राध्यापक में क्रमशः शिक्षण कौशलों का विकास भली भांति किया जाता है, क्योंकि अपने अध्यापन कार्य में या ज्ञान देने के क्षेत्र में सफलता प्राप्त कर लें। ये परिभाषा है कुलश्रेष्ठ 1979। तो आज की इस वीडियो में हमने देखा सूक्ष्म शिक्षण यानी कि माइक्रो टीचिंग, जिसमें इंट्रोडक्शन, सूक्ष्म शिक्षण का इतिहास यानी कि हिस्ट्री ऑफ माइक्रो टीचिंग, सूक्ष्म शिक्षण की परिभाषाएं, डेफिनेशंस ऑफ माइक्रो टीचिंग के विषय में विस्तार से ध्यान केंद्रित किया। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।